High School Classes के यूट्यूब चैनल पे आपका स्वागत है। इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा अध्याय 12 के सारे प्रश्न जो आपके एग्जाम में जनरली पूछे जाते हैं और 11 मार्च को पूछे जाने की संभावना सबसे ज़्यादा है। इस चैप्टर से मुख्यतः 6 नंबर के प्रश्न आएंगे स्टूडेंट। तो 6 नंबर में कौन-कौन से प्रश्न आएंगे मैं आपको डिटेल में बताऊंगा। चैनल पे पहली बार है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन जरूर प्रेस करें। चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन हमारे सामने है, 10 से 20 और 20 से 30 में संख्या 20 निम्न वर्ग में सम्मिलित होगी। देखिए, जो अधिकतम मान होता है उसको हम निम्न सीमा कहते हैं और जो उच्चतम मान होता है स्टूडेंट उसको हम उच्च सीमा कहते हैं। तो बोला है 20 निम्न सीमा किस में होगा, निम्न वर्ग किस में होगा। तो यहाँ पे तो हमें अधिक दिख रहा है 20, 10 से 20 मतलब 20 अधिकतम है और 20 से 30 में 20 कम है। तो आपका क्या हो जाएगा, 20 से 30 निम्न बोला है तो 20 से 30 आपका सही जवाब हो जाएगा। अगला प्रश्न है, किसी बारंबारता बंटन में 3 सतत वर्गों में प्रत्येक की चौड़ाई 10 है एवं सबसे छोटे वर्ग की सीमा 0 है, तो सबसे बड़े वर्ग की उच्च सीमा क्या हो जाएगी। देखिए, 3 कुल सीमा है, सबसे छोटा 0 है और 10 10 का अंतराल है बेटा, तो 10 के बाद 20 होगा, 20 के बाद 30 होगा, ठीक है। तो सबसे जो उच्चतम मान हो जाएगा ना वो हो जाएगा 30, तो 30 आपका करेक्ट उत्तर होगा। अगला प्रश्न है डियर स्टूडेंट, जब आंकड़े सतत और बहुत अधिक हों, क्या लिखा है, जब आंकड़े सतत हों और बहुत अधिक हों तो किस आलेखी निरूपण का प्रयोग लाभप्रद है। देखिए, जब सबसे ज़्यादा आंकड़े होते हैं ना तो वहाँ पे सबसे उपयोगी होता है बारंबारता बहुभुज। ऑप्शन नंबर सी आपका सही जवाब हो जाएगा। अगले प्रश्नों पे चलते हैं। अगला प्रश्न आपके सामने ये रहे, क्वेश्चन नंबर 4 पे चलते हैं डियर स्टूडेंट। क्या लिखा हुआ है देखिए, जब आंकड़े, ये तो हो गया, वर्ग अंतराल 140 से 150 का वर्ग चिन्ह, ध्यान रखिएगा स्टूडेंट, जब भी आपसे वर्ग चिन्ह बोले तो दोनों को जोड़ के दो का भाग किया जाता है। 140 और 150 हम जोड़ेंगे तो 290 आएगा और इसमें दो का भाग करेंगे तो 145 आएगा, मतलब ऑप्शन नंबर सी आपका सही जवाब होगा। अगला प्रश्न है, एक बारंबारता बंटन में एक वर्ग का मध्य बिंदु 10 है, उसकी चौड़ाई 6 है, तो इस वर्ग की निम्न सीमा, तो निम्न सीमा डियर स्टूडेंट यहाँ पे 7 हो जाएगी, ऑप्शन नंबर बी। अगले प्रश्न पे चलते हैं, प्रथम 5 विषम प्राकृतिक संख्याओं का माध्य है। देखिए, प्रथम 5 विषम प्राकृतिक संख्या बोला है, विषम संख्या कहाँ से शुरू होती है, 1 से, तो 1 प्लस 3 प्लस 5 प्लस 7 प्लस 9 करना है। टोटल 5 संख्या है तो 5 से भाग करना है। सभी को जोड़ेंगे डियर स्टूडेंट 25 आएगा और 25 में 5 का भाग करेंगे तो 5 ही हमारा सही जवाब होगा। ठीक है, 5 कहीं पे दिख रहा है ऑप्शन नंबर डी पर। ठीक है, ये आपका दो, देखिए 2023 में आ चुका है, अच्छे से तैयार कर लीजिए। अब चलते हैं कुछ और प्रश्नों पर।
अगला प्रश्न है डियर स्टूडेंट आप लोग के सामने, रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए, ठीक है। पहला है वर्ग की आवृत्ति को उसके बिंदु पर केंद्रित मानकर बनाया गया बहुभुज क्या कहलाता है? तो आपको लिखना है डियर स्टूडेंट यहाँ पे बारंबारता बहुभुज। क्या लिखना है? बारंबारता बहुभुज। ये रहा आपका सही उत्तर। किसी वर्ग की उच्च सीमा एवं निम्न सीमा के अंतर को क्या कहा जाता है? तो देखिए उच्च सीमा में हम निम्न सीमा को घटाएंगे तो जो अंतर आता है उसे परिसर कहा जाता है, ठीक है। आप पढ़े होंगे परिसर बराबर होता है उच्चतम मान माइनस न्यूनतम मान। अगला है वर्ग चिन्ह का फार्मूला क्या होता है डियर स्टूडेंट? निम्न सीमा प्लस उच्च सीमा डिवाइडेड बाय टू, ये होता है, ठीक है। तो क्या लिख देना आपको? टू लिख देना है। आयतों के क्षेत्रफल संगत, तो आपको लिखना है बारंबारता, ठीक है, संगत बारंबारता के समानुपाती होते हैं। चलते हैं अगले प्रश्नों पे। अगला प्रश्न है डियर स्टूडेंट आपका दंड आले, देखिए सत्य सत्य बताना है। दंड चित्र सदैव ऊर्ध्वाधर बनाए जाते हैं। दंड चित्र देखिए जरूरी नहीं होता कि ऊर्ध्वाधर होते हैं, ऐसे भी होता है ना आपका बहुभुज। तो आपको यहाँ पे क्या लिखना है डियर स्टूडेंट, यहाँ पे आपको असत्य लिख देना है। किसी वर्ग के अंतर्गत आने वाले पदों की संख्या उस वर्ग की बारंबारता कहलाती है। बिल्कुल सही बात है, पदों की संख्या को ही क्या कहते हैं? बारंबारता कहते हैं, फ्रिक्वेंसी कहते हैं, आवृत्ति कहते हैं। आयतों की लंबाइयाँ बारंबारता के समानुपाती होती है, ये भी सही है डियर स्टूडेंट। वर्ग अंतरालों का मध्य बिंदु वर्ग चिन्ह कहलाता है, ये भी क्या है? सही है। अब चलते हैं कुछ और प्रश्नों पे। देखिए अगले प्रश्नों पे चलते हैं डियर स्टूडेंट। अगला जो आपका क्वेश्चन आएगा चार या तीन नंबर में आएगा, ठीक है। तो पहला प्रश्न आप लोग के सामने क्या आएगा, आपको तीन चीज़ें तैयार करनी है, ठीक है। क्या क्या तैयार करनी है? दंड आलेख, ठीक है। इसके बाद डियर स्टूडेंट आपको आयत चित्र तैयार करना है और इसके बाद आपको बारंबारता बहुभुज, बारंबारता बहुभुज एक डेफिनेटली आपके एग्जाम में आएगा, डेफिनेटली, ठीक है। तो चलिए क्या क्या क्वेश्चन इंपॉर्टेंट हो सकते हैं तो देख लेते हैं। पहला क्वेश्चन आप लोग के सामने है, भारतीय समाज के विभिन्न क्षेत्रों में प्रति हजार लड़कों पर लड़कियों की संख्या के आंकड़े नीचे दिए गए हैं। इसको क्या करना है आप ध्यान से देखिए, ऊपर दी हुई सूचनाओं को एक दंड आलेख द्वारा निरूपित करना है और इसका आलेख बनाना है। तो ये आपके सामने डियर स्टूडेंट दंड आलेख रहा, आपको ऐसे बनाना है। इसका आप स्क्रीनशॉट लेके इसको अच्छे से प्रिपेयर कर लीजिए, ठीक है। चलते हैं अगले प्रश्न पे। अगला प्रश्न है, एक राज्य की विधानसभा के चुनाव में विभिन्न राजनीतिक पार्टियों द्वारा जीती गई सीटों के परिणाम नीचे दिए गए हैं। इसमें हमें दंड आलेख बनाना है और अधिकतम सीटें किसने जीती ये बताना है। तो अधिकतम सीटें तो आप देख के बता सकते हो, ए ने जीती। दंड आलेख कैसे बताना है, तो कैसे बनाना है, ये आपका दंड आलेख रहा, ठीक है। एक तरफ राजनीतिक पार्टी लिखना है और एक तरफ क्या लिखना है स्टूडेंट, एक तरफ आपको लिखना है जीती गई सीटें, ठीक है। ए ने जीता सत्तर और अस्सी के बीच में, तो ये उसके सामने मिला देना है, बी को मिला देना है। इस तरह आपको क्या लिख देना है, इसका दंड आलेख बना देना है। अगला प्रश्न है आप लोग के सामने, एक पौधों की चालीस पत्तियां की लंबाई एक मिलीमीटर तक शुद्ध मापी गई है और प्राप्त आंकड़ों को निम्नलिखित सारणी में निरूपित किया गया है। इसमें हमें एक आयत चित्र बनाना है। देखिए आयत चित्र में क्या होता है डियर स्टूडेंट, याद रखिएगा गैप बिल्कुल नहीं होता, ठीक है। आयत चित्र में गैप नहीं होता। और इसके बाद क्या लिखना है, यहाँ पे ध्यान से देखिए, क्या इन्हीं आंकड़ों को निरूपित करने वाला कोई उपरोक्त आलेख है, ठीक है, ये बताना है। तो इसका सोल्यूशन क्या होगा, थोड़ा सा लेंदी है, आप इसको देख सकते हैं, ठीक है। ये डिटेल आपको लिखने की ज़रूरत नहीं है, ना लिखेंगे तब भी चलेगा, ठीक है। आपको करना कहाँ से डियर स्टूडेंट, तो यहाँ से करना है, आप देख सकते हैं, ठीक है। ये आपका आंसर रहा। अगला प्रश्न आप लोग के सामने है डियर स्टूडेंट, इसमें आपको क्या करना है, देखिए सूचनाओं को निरूपित कीजिए आयत चित्र की सहायता से, और कितने लैंपों की जीवन काल 700 घंटों से अधिक है, तो 700 घंटों से अधिक जाना है, मतलब ये आप तीनों को इन तीनों को जोड़ना पड़ेगा, ठीक है। सोल्यूशन कैसे करना आप देख सकते हैं, आपका आयत चित्र रहा और ये मैंने क्या बोला था, तीनों को जोड़ना है, तो ये तीनों को जोड़ के आपका आंसर आ गया, ठीक है। अब चलते हैं अगले प्रश्न पे। अगला प्रश्न फिर आपसे आयत चित्र पूछा गया है। मैंने क्या बोला, एक आयत चित्र डेफिनेटली आपके एग्जाम में आएगा, एक दंड आलेख तैयार कर लीजिए, और क्या तैयार करना है आपको, बहुभुज बनाना सीखना है, बहुभुज आएगा ही आएगा, ठीक है। तो ये आपका रहा स्टूडेंट दंड आलेख, आप देख सकते हैं, ठीक है। यहाँ से आपका स्टार्ट होता है डियर स्टूडेंट, और ये आपका दंड आलेख रहा, ठीक है, सॉरी आयत चित्र रहा, ठीक है। इसके बाद हम चलते हैं अगले प्रश्न पे। अगले प्रश्न पे हमें स्टूडेंट बहुभुज बनाना है, तो ये आपका क्वेश्चन रहा, ठीक है। आंकड़े ए और सेक्शन बी, ये आपके सामने क्वेश्चन रहेगा। कैसे सोल्यूशन करना है तो आप देख सकते हैं। आप इनको दोनों बहुभुज को यदि कलर वाइज करना चाहें, एक को ब्लैक एक को ब्लू, तो ज़्यादा बेटर सोल्यूशन रहेगा, ठीक है। तो आप यहाँ पे कलर का यूज़ कर सकते हैं, ठीक है, दो कलर। इसके बाद फिर बारह बहुत बहुभुज से सवाल है, तो कैसे करना है ये आपके सामने सोल्यूशन रहा। इसका बढ़िया से स्क्रीनशॉट ले लीजिए और इसको प्रिपेयर कर लीजिए, ठीक है। अगला प्रश्न डियर स्टूडेंट आप लोग के सामने ये रहा कि समूह में बारंबारता अधिक है, इसमें करना क्या है, आयत चित्र बनाना है, तो आयत चित्र कैसे बनाना है ये रहा आपके सामने सोल्यूशन, इसको बढ़िया से आप तैयार कर लीजिए, ठीक है। तो स्टूडेंट आपका जो लास्ट चैप्टर है, मतलब कि अध्याय 12 है स्टेटिक्स सांख्यिकी, उसे मेनली यही क्वेश्चन आते हैं जो मैंने आपको बता दिया। चैनल पे नए हैं, पहली बार हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करें। आपको किस चैप्टर में प्रॉब्लम है कमेंट करके कमेंट करिए, मैं आपको उस चैप्टर के वीडियो लेक्चर प्रोवाइड करूँगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।